नितीश कुमार ने भी सोच विचार कर ही बीजेपी से अलग होने का फैसला लिया नितीश ने बीजेपी से अलग होने की तीन वज़े बताई है नितीश ने कहा है कि बीजेपी उन्हें हमेशा अपमानित करती रही बीजेपी ने जेडियों को खत्म करने की साज़िश की और नितीश कुमार ने कहा कि बीजेपी ने उन्हें धोका दिया है धोका, साज़िश, अपमान इनारोपों की चर्चा बेहार की राजनिती में खूब होती रही जब नितीश कुमार बीजेपी के साथ सत्ता में साज़ेदारी करते हुए आये तभी से उनके असंतुष्ट रहने के खबरे आने लगी नितीश कुमार की तक्रार मोधी मंत्री मंदल में हिस्सेदारी पर हुई बिहार की राजनिते घटनाओं पर हुई नितीश के अपमान और साज़श वाले दावे की समीक्षा पर हमने इसी लिए आपके समझ के लिए एक रुपोर्ट तयार की है उसे देखिया अब नितीश कुमार और तेजस्वी यादव साथ साथ बिहार की राजनीती का नया अध्याय लिखने की तयारी में है ये दोनों नेता ईद के दिन मिले थे तो मन के मैल धुल गए होंगे अब महरम के दिन प्रदेशी नहीं देश की राजनीती का माहौल ही बदल दिया है डिये का सरकार से परसान था जनता और नितीश बावु बहुत दिन से सूच रहे थे कि कोब निकले और निकलने का मौका मिला अब निकल गए एक दो बात बता दे बिहार को महराष्ट होने से बचा लिए मुखमंत्री जी नितीश कुमार जी भारत के सभी युवाओं या काना चाहते हैं कि बीजर्पी ने जो युवा रोजगार पर चोट किया है इसका जबाब तेजस्वी जी मानिय मुखमंत्री नितीश कुमार जी ने देने का काम किया है यह माहल बदला है तो इसके पीछे कारण बहुत है पहला कारण नितीश कुमार ने अपमान बताया तो अपमान वाले नितीश की दावे पर तक्रार की एक तस्वीर देखी ये है विजय सिना जो बीज़ेपी कोटे से विदानसबा स्पीकर थी 14 मार्श 2022 को मुख्यमंत्री की लिए अपने ही स्पीकर से जो बहस हूँ वो भी माहौल बदलने की एक बड़ी वज़ा रही आसने आसन की भी बात सुनी जाए आप देख एक बात जान लिजिए ये बात किसी भी तरह से मंजूर नहीं है जब प्रस्ण करता ने प्रस्ण पाया कि कुर्की जप्ति हुआ है कि नहीं स्पीकर के साथ सदन में तकरार से नितीश इतने नाराज थी कि बीजेपी से अलग होने का मन बना ही लिया दरसल नितीश कुमार विजय सिना को स्पीकर नहीं बनाना चाहते थी लेकिन राजनीती में संख्या बल कम था तो बीजेपी की मांग पर जुकना पड़ा नितीश के मन में ये काटा गड़ा रहा और अब सत्ता जाने से बौकलाई बीजेपी पूछ रही है कि दो साल से क्यों मौन थे अगर उनको बीजेपी परेशान कर रही थी तो दो साल रुके क्यों हुए थे भाई बीस में ही नहीं आप सरकार बनाते नमस्ते कर देते तो सत्ता का सुख लेंगे मोधी जी के नाम पर जीत का अनंद लेंगे और आज छोड़ कर चले जाएंगे मान अपमान की कहानी आपने देखी अब समझे कि GDU को तोड़ने का दावा नितीश कर क्यूं रहे हैं RCP संग को बियार में लेकिन ये विश्वास पात्र RCP संगी नितीश कुमार को दगा दे गए नितीश कुमार केंजिय मंत्री मंदल में सीटों के हिसाब से हिससेदारी मांग रहे थे मोधी सरकार निटीश को मात्र एक सीट देने पर राजी हुई बाचीत की जिम्मेदारी निटीश ने RCP को सौप दी RCP से निटीश की मर्जी के खिलाफ एक सीट पर राजी हो गए और खुद मंत्री बन भी गए ये निटीश के विश्वास पात्र की ओर से पहला जटका था निटीश ये मानने लगे कि जेडियू तोडने के लिए बीजेपी RCP का इस्तिमाल कर सकती है जब से महराश मेर शिक सेना पर शिंदे सेना हावी हुई तब से निटीश कुमार की आशनकाओं को आधार भी मिल गया अच्छा हुआ वो इस समय गटबंदन में फिर सब लोग ये खट्टे हो गए आज नहीं कल वो जो कह रहे थे वो तो होना था पार्टी तोड़ देते कोई क्योंकि RCP सिंग जो है वो इस काम के लिए इस्टिमेंट है निटीश ने समझदारी ये बरती कि RCP सिंग को दोबारा राज्यसबा नहीं बेजा इससे मंत्रीपत भी गया और साथी पार्टी से बाहर भी निकाल दिया गया इस दाव से निटीश कुमार ने पार्टी को बचा भी लिया और भविश्य में अपनी सियासत के चमकने की उमीद भी मजबूत कर दी बीते दो साल में कई चोटी चोटी घटाओं की वज़े से निटीश और बीजेपी के बीश दूरिया तो बढ़ने लगी थी बीजेपी के साथ गटबंदन में निटीश कुमार को अपनी राजनतिक प्रतिष्ठा के गिर जाने का खत्रा भी लगने लगा था 12 जुलाई को विदानसवा भावनकेश अताबदी वर्ष समारों के समापन समारों में पीम नरेंज मोदी आये थे ब्यार सरकार के खर्चे पर किये गए इस कारेक्रम में निटीश कुमार की फोटो कहीं नहीं लगाई गए निटीश कुमार को ये बात खटकी बीजेपी नेता उन्हें तीसरे दरजे की पार्टी कहते रहे यानि ये एहसान जताया जाता है कि वो BJP के रहमो करम पर CM बने है नाराज नितीश कुमार पूर राश्पती रामनाथ कोविन के विदाई समारों में से नहीं गए राश्पती ज्रौपदी मुर्मू के शपत ग्रहन से भी नितीश कुमार ने दूरी बनाये रखी केंडर की CAO और NRC जैसी योजना उपर नितीश कुमार ने कोई स्टांड नहीं लिया उस स्टांड लेने में उनको परिशानी महसूस हो रही थी पार्टी को जरसंक्या लियंतरन कानून जैसे मुद्दे पर नितीश केंडर का विरोध नहीं कर पा रही थी अगनीवीर योजना में विहार सबसे ज़्यादा सुलगा लेकिन नितीश अपना स्टांड क्लियर ही नहीं कर पाए थे बीजेपी नेतरित्व के साथ धीरे धीरे इसी मनमुटाव के बाद नितीश कुमार ने दूरिया बढ़ानी शुरू कर दी थी और अब उन्होंने अलग होने का फैसला तक ने लिया